अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम माही है, आप knowledge with Mahi YouTube channel देख रहे हैं। आज की वीडियो में हम बहुत ज़बरदस्त सी ट्रिक शेयर करने वाले हैं कि कैसे जो है हम अपनी इंग्लिश के जो पैराग्राफ होते हैं उसको हम उर्दू में ट्रांसलेट कर सकते हैं। जैसे आप देखें, जहाँ जहाँ पैराग्राफ पे मैं इसको सर्च को जाके जो है वो टच को छोड़ूंगी, वैसे वैसे वो आपको उर्दू में तर्जुमा करता हुआ नज़र आएगा। ये देखें, जैसे जैसे मैं इसको यहाँ पे टच कर रही हूँ वहाँ वहाँ इंग्लिश पैराग्राफ हो जाता है ट्रांसलेट। सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसके लिए एप्लीकेशन Download करेंगे। प्ले स्टोर में आने के बाद स्नैप ट्रांस को जो है हम टाइप करेंगे। सबसे पहला वाला ये आपके पास ऑप्शन नज़र आ रहा है, इसको आपने इंस्टॉल कर लेना है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने आपको इसका लिंक दिया हुआ है, वहाँ से आप इसको ले सकते हैं। यहाँ से मैंने इसको इंस्टॉल पे लगा दिया है। अच्छा, अब आपको मैं दिखा देती हूँ इसके रेटिंग और रिव्यूज़ जो हैं वो क्या आए हुए हैं। स्क्रॉल डाउन कर लेते हैं हम इसको यहाँ से। तो इसकी रेटिंग भी देखिए 4.2 है और इसके रिव्यूज़ भी काफ़ी अच्छे आए हुए हैं इस एप्लीकेशन के। इस एप्लीकेशन की मदद से जो है बहुत आसानी से आप इंग्लिश को जो है वो तर्जुमा कर सकते हैं, उसको ट्रांसलेट उर्दू में कर सकते हैं सिर्फ एक फिंगर टच पे। तो ये मेरे पास एप्लीकेशन जैसे ही ओपन हो जाती है, यहाँ से मैं इसको ओपन कर लूँगी। तो इसकी जो है सबसे पहले हमें लैंग्वेज जो है वो चेंज करनी होगी। फ्रंट लैंग्वेज जो हमारी यहाँ हिंदी हुई हुई है तो हम इसको क्लिक करेंगे यहाँ से और इसको हम इंग्लिश कर लेंगे। यहाँ पर आपके पास लैंग्वेज आपने सेलेक्ट करनी होगी इंग्लिश। उसके बाद माई लैंग्वेज पे आप देख सकते हैं, वहाँ से हम इसको उर्दू कर लेंगे। यहाँ से मैं इसको उर्दू सेलेक्ट कर लूँगी। ये हमारे पास उर्दू हो चुकी है। आपके पास बटन ऑन होना चाहिए, अगर ऑफ हो तो आप उसको ऑन कर लें। अब रैंडमली जो है हम इसको चेक कर लेते हैं गूगल पे जाके। जैसे ये देखें, ये पैराग्राफ है, यहाँ पे मैंने टच ले जाके जो है वो छोड़ना है और ये हमारा जो है इंग्लिश का तर्जुमा उर्दू में ट्रांसलेट होता रहेगा। तो इसी तरीके से जिस जिस पैराग्राफ पे आप देखेंगे कि मैं फिंगर को छोड़ती रहूँगी, वैसे वैसे ये सर्च बार आपको उर्दू में ट्रांसलेट करता हुआ नज़र आएगा। तो बहुत ही अच्छी एप्लीकेशन है। ये देखें, जिस जहाँ भी आपने जिस पैराग्राफ की आपने इंग्लिश को उर्दू में ट्रांसलेट करना है वहाँ पे आप इतनी आसानी से इसको सिर्फ सेकंडों में आप इसको कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं जहाँ जहाँ पे मैं कर रही हूँ। इसकी चंद एक सेटिंग होती है, वो मैं आपको वीडियो के लास्ट में बताऊंगी। अब वो हमारे जो बहन भाई जिनको इंग्लिश में थोड़ा सा मसला होता है, उर्दू ट्रांसलेट नहीं कर पाते, तो वो इस एप्लीकेशन को अपने मोबाइल में Download कर लेंगे और जिस पैराग्राफ पे वो इंग्लिश पे टच करेंगे आपका वो चेंज हो जाएगा। ये गूगल पे रैंडमली चेक किया था। अब हम व्हाट्सएप पे आ जाते हैं कि कोई व्हाट्सएप पे अगर हमारे पास कोई इंग्लिश में कोई लेटर या कुछ इस तरह की एप्लीकेशन आई हुई है, तो ये देखें व्हाट्सएप पे मैंने जैसी टच को यहाँ पर छोड़ा है वैसे ही आपके पास ये उर्दू में चेंज हो गया है। यहाँ पर देखें, दूसरा मैं आपको करके दिखा देती हूँ। ये देखें, जैसे ही मैंने सर्च बार को यहाँ पे टच छोड़ा है वैसे ही ये उर्दू में हो चुका है। इसके लिए चंद एक सेटिंग करनी होती है। जैसे ही आप इसको इंस्टॉल करके ओपन करेंगे ना इस एप्लीकेशन को, तो आपको जो है चंद एक सेटिंग दरकार होंगी, वो भी मैं आपको बता देती हूँ इस वीडियो में। आपने वीडियो को लास्ट तक देखना है। तो सबसे पहले गेट स्टार्ट पे आप क्लिक कर लेंगे जैसे ही एप्लीकेशन ओपन करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपके पास ये ऑप्शन देगा एक्सेसिबिलिटी परमिशन की, तो यहाँ पर सेटिंग के पहले ऑप्शन पे आपने क्लिक कर देना है।
और यहाँ पर हमारे पास इंटरफेस इस तरह से शो होगा। आपने इसको स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद यहाँ पे लास्ट में स्नैप ट्रांस जो है आपको नज़र आ रहा है, इस पर आपने क्लिक करना है। ऑफ हुआ हुआ है, इसको आपने सिंपली ऑन कर देना है। इसके बाद इसकी दूसरी सेटिंग पे आ जाते हैं हम। इसके बाद फ्लोटिंग बेल परमिशन है, इस सेटिंग पे हम यहाँ से क्लिक कर लेंगे और जैसे ही हम इसको क्लिक करेंगे तो हमारे पास इसका आइकॉन शो होगा। ये हम देख लेते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका स्नैप ट्रांस का जो है आइकॉन शो हो रहा है। इसको भी यहाँ से ऑफ हुआ हुआ है तो हम इसको ऑन कर देंगे। अब ये जो है हमारे पास एप्लीकेशन रेडी है। अब जहाँ जहाँ पे मैं इस फिंगर को यहाँ से जाके टच करके छोड़ूंगी वहाँ वहाँ हमारी ये एप्लीकेशन उर्दू में इंग्लिश को उर्दू ट्रांसलेट करती रहेगी, तर्जुमा हमारा करती रहेगी और हम आसानी से इसको पढ़ सकते हैं बहुत आसानी के साथ। तो उम्मीद करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिए हमारी वीडियो को, कमेंट्स में अपनी कीमती राय का इजहार कीजिए आपको वीडियो कैसी लगी है। नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन में फिर मुलाकात होती है। अल्लाह हाफिज़।